दिल्ली सीमा पर चल रहे किसानों के आंदोलन के बीच गोली मारकर अपनी जान देने वाले Sant Baba Ram Singh का शुक्रवार को अंतिम संस्कार कर दिया गया। करनाल के नानकसर सिंगरा गुरुद्वारा के Baba Ram Singh के अंतिम संस्कार के लिए समाधि तैयार किया गया। फूलों की वर्षा के साथ Baba Ram Singh का पार्थिव शरीर अंगीठा पर लाया गया। शुक्रवार दोपहर करीब एक बजकर पैंतीस मिनट पर उन्हें अंतिम विदाई दी गई। हजारों की संख्या में संगत ने Baba Ram Singh को भावभीनी विदाई दी। इस दौरान साथ साथ वाहेगुरु का सिमरन चलता रहा। श्रद्धालुओं ने लंबी लाइनों में लगकर Baba Ram Singh को अंतिम श्रद्धांजलि दी। संत सिरसा सिंह ने Baba Ram Singh के पार्थिव शरीर को मुखाग्नि दी। इससे पहले संत के दर्शन करने के लिए देश प्रदेश से आए हजारों की संख्या में संगत की लंबी कतारें लगी रही। लोगों ने संत राम सिंह के पार्थिव शरीर के दर्शन कर माथा टेका। घटना से हर किसी का मन भावुक था और उनके शरीर को अंत्येष्टि के लिए ले जाते समय हर किसी की आंख से आंसू निकल आए। Baba Ram Singh के देश के साथ ही विदेशों में भी लाखों श्रद्धालु हैं। जब सोशल मीडिया पर उनकी आत्महत्या का पता चला तो सभी में दुख की लहर दौड़ गई। सभी ने उनकी शहादत को नमन किया। उनका कहना था कि गुरु गोविंद सिंह के साहबजादों ने भी दिसंबर में ही शहादत दी थी। अब किसानों के लिए Baba Ram Singh भी शहीद हो गए। दूसरी ओर जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है। खुफिया विभाग भी पल पल की अपडेट ले रहा है। इस मौके पर मौजूद संतों ने बाबा के पार्थिव शरीर को चिता पर लेटाकर गुरबाणी का पाठ किया और सतनाम वाहेगुरु का जाप करवाया। सभी ने संत को अपने चरणों में जगह देने की अरदास की। सभी को प्रसाद और लंगर वितरित किया गया। बाबा की शहादत से इलाके के लोगों को गहरा सदमा लगा है। अनुयायी रोते बिलखते अपने संत के अंतिम दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। अनुयायी रोते बिलखते अपने संत के अंतिम दर्शन के लिए पहुंचे। शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की प्रधान Bibi Jagir Kaur मौके पर पहुंची और बाबा की मौत को पीड़ादायक बताया। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपने बेटे दीपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ Baba Ram Singh के अंतिम दर्शन करने पहुंचे। उन्होंने सरकार की हठधर्मिता पर सवाल उठाते हुए कहा कि इस तरह से महापुरुष का जाना पूरे समाज के लिए क्षति है। सरकार को किसानों की जायज मांगे माननी चाहिए। पंजाब के पूर्व सांसद प्रेम सिंह चंदूमाजरा, नीलोखड़ी विधायक धर्मपाल गोंदर, असंध विधायक शमशेर सिंह गोगी, पूर्व विधायक जिले राम शर्मा, कांग्रेस नेता वीरेंद्र सिंह राठौर और पूर्व विधायक बख्शीश सिंह विर्क ने Baba Ram Singh को अंतिम श्रद्धांजलि दी।